दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं सोया चाप से ऐसी सब्ज़ी की रेसिपी कि अगर आप दो रोटी खाते हैं तो आप उस दिन चार से पाँच रोटी ईज़िली खा जाओगे। ये सब्ज़ी इतनी ज़्यादा टेस्टी होती है, बनाने में बहुत ही आसान है और घर पे भी बना के आप बिल्कुल ढाबे और रेस्टोरेंट वाला स्वाद घर पे ला सकते हैं। ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है नान के साथ, पराठे के साथ, लच्छा पराठे के साथ और रोटी के साथ। आप इसे चावल के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे आधा किलो के जितना ये सोया चाप है। सोया चाप बहुत ही ईज़िली अवेलेबल होता है मार्केट में। अगर आपके पास नहीं है तो घर पे सोया चाप किस तरीके से तैयार किया जाए, मैंने ऑलरेडी वीडियो शेयर करके रखा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक डाल दूँगी। तो ये जो मार्केट वाले फ्रोज़न सोया चाप आते हैं, इन्हें फ्रोज़न मतलब जमा के रखा जाता है डीप फ्रीज़र में, इनमें एक हल्की सी स्मेल होती है। तो आप क्या करिए कि पहले पानी उबालिए, उबलते पानी में पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए तो स्मेल निकल जाएगी। बाहर निकाल के थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए, जो एक्स्ट्रा पानी है वो हट जाएगा। फिर इसके बाद आपको इसकी स्टिक्स अलग कर लेनी है। गर्म पानी में उबालने का ये भी फ़ायदा होता है कि स्टिक्स भी बहुत ईज़िली निकल आती हैं। निकालने के बाद आपको इसको ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। मतलब एक सोया चाप में आपको चार से पाँच कट लगाने हैं, बिल्कुल इस तरीके से। ये देखिए एकदम नरम एंड जूसी बना हुआ है क्योंकि हमने इसको एक बार बॉयल दे दिया है अच्छे से। इसके बाद आपको इसको डीप फ्राई करना है। अगर आप डीप फ्राई नहीं करना चाहते हैं तो ये वाला स्टेप कम्प्लीटली स्किप कर सकते हैं, लेकिन इस तरीके से करने पे बिल्कुल ढाबे वाला टेस्ट आता है और सोया चाप एकदम अच्छे से पक भी जाते हैं। क्योंकि अधिकतर ये प्रॉब्लम होती है सोया चाप बनाते समय कि अंदर से वो थोड़ा सा कच्चापन रहता है। इस तरीके से फ्राई करने पर कच्चापन एकदम से दूर हो जाएगा। इसमें डालिए चार चम्मच के जितना फिटी हुई दही और आधा नींबू का रस, तो जो थोड़ी बहुत भी स्मेल की गुंजाइश है वो हट जाएगी। थोड़ा सा नमक डाल दें, हल्का सा, बहुत ज़्यादा नहीं। आधा छोटा चम्मच के जितना हल्दी पाउडर डाल दिया मैंने। थोड़ा सा धनिया पाउडर डालेंगे और साथ में हम डाल देंगे गरम मसाला, एक चम्मच के जितना कसूरी मेथी और वन टेबल स्पून के जितना मैंने यहाँ पे डाला है कश्मीरी मिर्च। मुझे बहुत ज़्यादा तीखा नहीं करना है तो मैंने इसलिए नॉर्मल देगी मिर्च नहीं डाला है। यहाँ पे मैंने कश्मीरी मिर्च यूज़ किया है ताकि एक अच्छा सा कलर आ जाए। बाकी अगर आपको तीखा पसंद है तो आप इसमें लाल मिर्च पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब आपको इसको मिला के थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है ताकि ये मैरिनेट हो जाए, क्योंकि एक बार हमने फ्राई करके रखा है, तुरंत का तुरंत अगर आप इसमें दही और मसाले डाल देंगे तो अच्छे से सोक इन कर लेगा, मैरिनेट हो जाएगा। यहाँ पे मैंने प्याज, लहसुन, हरी मिर्ची को बारीक काट के रखा है, दो टमाटर लिए हैं, एक प्याज को रफली काट के रखा है और साथ में दो शिमला मिर्च है, दो चम्मच के जितना ये बेसन है और एक चम्मच के जितना सौंफ और एक चम्मच के जितना धनिया को हल्का सा कूट के रखा है। बिल्कुल हम kadhai paneer वाले स्टाइल में ये कढ़ाई सोया चाप बना रहे हैं, तो इसीलिए मैंने धनिया और सौंफ लिया है, उसी की वजह से फ्लेवर आता है, तो बिल्कुल भी स्किप ना करें। थोड़ा सा तेल डालने के बाद लौंग डालें, दालचीनी का टुकड़ा डालें, दो तेज़ पत्ते डाल दें और थोड़ा सा ज़ीरे का तड़का दे दें। जब ज़ीरा चटकने लगे तो उसके बाद आप ये अपना धनिया और सौंफ जो आपने कूट के रखी है ये डाल दें। जो प्याज को हमने रफली काटा है, मतलब फ्लोरेट्स में काटा है, उनको आपको पहले डाल देना है, हल्का सा सौटे करना है, थोड़ा सा भूनें। फिर इसके बाद हम जो बारीक हमने लहसुन, प्याज और हरी मिर्ची काट के रखा है वो डालेंगे। लेकिन उसके पहले थोड़ा सा यहाँ पे हमने शिमला मिर्च डाल दिया जो कि हमने काट के रखा था। इसमें से बीज मैंने हटा दिए थे दोस्तों, बीज और डंठल हटा के आपको काटना है ऐसे चंक्स में। इसे थोड़ा सा सौटे करेंगे, एकदम से गलाना नहीं है, क्रंच बना रहना चाहिए। तो इसे भी हम थोड़ा सा भून लेंगे। अब इसके बाद हम डाल देंगे ये प्याज, लहसुन, हरी मिर्ची, अदरक जो हमने काट के रखा है। आप इसका पेस्ट भी बना के डाल सकते हैं, बट मैंने काट के रखा था बारीक। तो मैंने कटी हुई जो बारीक कटी हुई प्याज है उसमें मैंने दो प्याज, मुट्ठी भर लहसुन की कलियाँ, दो तीन हरी मिर्ची और एक इंच अदरक का टुकड़ा बारीक काट के रखा था, उसे डाल के अच्छे से भून लेंगे। जब ये थोड़ा भुन जाए तो इसके बाद इसमें हम मसाले डालेंगे। मसालों में वही हमारे नॉर्मल बेसिक मसाले हैं, हल्दी पाउडर आधा छोटा चम्मच के जितना, थोड़ा सा धनिया पाउडर एक चम्मच के जितना, थोड़ा सा गरम मसाला ये आधा छोटा चम्मच के जितना और एक चम्मच के जितना ये कश्मीरी मिर्च पाउडर। मैंने ऑलरेडी कटी हुई प्याज के साथ दो तीन हरी मिर्ची काट के डाली थी, तो मैं बहुत तीखा नहीं कर रही हूँ। ये सारे मसाले डालने के बाद आप थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं ताकि मसाले जले नहीं। वापस से अच्छे से भूनेंगे। जैसे मैं ये कढ़ाई सोया चाप बता रही हूँ, अगर आपको kadhai paneer बनानी है तो आप इसमें सोया चाप को रिप्लेस कर सकते हैं पनीर के साथ, और पनीर को आपको फ्राई करने की भी ज़रूरत नहीं है। बाकी रेसिपी आप सेम फॉलो कर सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच के जितना ये बेसन। इसे भी एक बार भून लेंगे तीस सेकंड के लिए। देखिए काफ़ी ड्राई ड्राई लग रहा है, तो मैं थोड़ा सा और पानी डालूंगी। बेसन डालने पे ना एक बॉडी आ जाती है आपकी सब्ज़ी में, तो इस वजह से मैंने दो चम्मच के जितना बेसन डाला है। हर ढाबे वाले सब्ज़ी में आपको बेसन ज़रूर मिलेगा, हालांकि वो आपको बताएंगे नहीं, लेकिन उनकी ग्रेवी इसी वजह से थिक होती है। पानी डालने के बाद आप ये देखिए तुरंत ही ये ग्रेवी बेसन की वजह से गाढ़ा होना शुरू हो जाएगी। अब डाल देंगे टमाटर। टमाटर को बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है इस रेसिपी में। आप देख सकते हैं मैंने ऐसे रफली चंक्स में कट किया है, तो बहुत ज़्यादा गलाएंगे नहीं क्योंकि इसमें हमें सॉफ्ट टमाटर नहीं, टमाटर का मतलब एक बाइट आना चाहिए सब्ज़ी में लास्ट में। अब जैसे मैं थोड़ा सा तरी वाला बना रही हूँ, अगर आपको प्रॉपर ढाबे स्टाइल में चाहिए तो आप इसमें बहुत ज़्यादा पानी ना ऐड करें। नमक डाल दें स्वादानुसार। बिल्कुल ये कंसिस्टेंसी होनी चाहिए मसालों की।
अब इसमें डाल दें आप सोया जो हमने मैरिनेट करके रखा था और जिस बर्तन में रखा था उसमें पानी डाल के मैंने थोड़ा पानी डाल दिया, मैंने थोड़ा तरी लगा दिया दोस्तों। अगर आपको बिल्कुल ढाबे वाले स्टाइल में गाढ़ी गाढ़ी सी चाहिए तो पानी आप कम डालें। पानी डाल दें और एक बार वापस से सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर उसके बाद आपको उसको धीमी आंच पे मीडियम से लो फ्लेम के बीच में आप इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए पकाइए। उसके पहले आप इसमें दो से तीन इस तरीके से स्लिट की हुई हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं, ताकि जिसको ज़्यादा तीखा पसंद है वो हरी मिर्ची अलग से ले सकता है। कभी-कभी हो सकता है कि हम सभी के घर में कोई मेम्बर होते हैं जिन्हें बहुत ज़्यादा तीखा पसंद नहीं है, तो वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इसे ढक के आप पकाइए पंद्रह से बीस मिनट के लिए और ये आपकी सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है। जैसे कि मैंने तरी थोड़ी सी जानबूझ के ज़्यादा लगाई थी क्योंकि हमारे यहाँ राइस के साथ खाना था इसे। अगर आप रोटी के साथ, पराठे के साथ खा रहे हैं तो पानी कम रखिए, एकदम ढाबे वाली सब्ज़ी आपकी बनेगी और टेस्ट बहुत ही ज़्यादा उम्दा होता है। तो दोस्तों I hope आप सभी को आज की रेसिपी पसंद आई हो। अगर अच्छी लगी है इसी तरीके की और भी रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ next time, till then take care, bye bye.